आप सुन रहे हैं उपन्यास चंद्रकांता संतति, अध्याय दूसरा, भाग चौथा। वीरेंद्र, कहो, क्या बात है? इंदर, आज रात एक अजीब बात देखने में आई है। वीरेंद्र, वह क्या? इंदर, तारा सिंह तुम ही सवाल कह जाओ, क्योंकि उस समय तुम ही जागते थे, हम लोग तो पीछे जगाए गए थे। तारा, बहुत खूब। तारा सिंह ने रात का पूरा पूरा हाल राजा वीरेंद्र सिंह से कह सुनाया, जिसे सुनकर उन्होंने बहुत ताजुब किया और घंटों तक गौर में डूबे रहने के बाद बोले, खैर, ये बात किसी और को ना मालूम हो, नहीं तो मुसाहिबों और अहलकारों में खलबली पैदा हो जाएगी और सैकड़ों तरह की गप्पें उड़ने लगेंगी। देखो तो क्या होता है और कब तक पता नहीं लगता। आज हम भी इसी कमरे में सोएँगे। एक दिन क्या कई दिनों तक राजा वीरेंद्र सिंह उस कमरे में सोए, मगर कुछ मालूम ना हुआ और ना फिर कोई बात ही देखने में आई। आखिर उन्होंने हुक्म दिया कि उस कोठी का दरवाजा नया कुलाबा लगाकर फिर उसी तरह बंद कर दिया जाए। आज पाँच दिन के बाद देवी सिंह लौटकर आए हैं। जिस कमरे का हाल हम ऊपर सुना चाहे हैं, उसी में राजा वीरेंद्र सिंह, उनके दोनों लड़के भैरव सिंह, तारा सिंह और कई सरदार लोग बैठे हैं। इंद्रजीत सिंह की तबीयत अब बहुत ही अच्छी है और वे चलने फिरने लायक हो गए हैं। देवी सिंह को बहुत जल्द लौट आते देखकर सबों को विश्वास हो गया कि जिस काम पर मुस्तैद किए गए थे उसे कर चुके, मगर ताज्जुब इस बात का था कि वे अकेले क्यों आए हैं। वीरेंद्र, कहो देवी सिंह, खुश तो हो? देवी सिंह बोले, खुशी तो मेरी खरीदी हुई है। अच्छा, अब आप लोग जाइए। उन्होंने सैनिकों की तरफ इशारा करके कहा। बहुत विलंब हो गया। दरबारियों और खुशामदियों के चले जाने के बाद वीरेंद्र सिंह ने देवी सिंह से पूछा, वीरेंद्र, कहो, उस अर्जी में जो कुछ लिखा था सच था या झूठ था? देवी, उसमें जो कुछ लिखा था बहुत ठीक था। ईश्वर की कृपा से शीघ्र ही उन दुष्टों का पता लग गया। मगर क्या कहें, ऐसी ताज्जुब की बातें देखने में आई कि अभी तक बुद्धि मेरी चकरा रही है। वीरेंद्र, उधर तुम ताज्जुब की बातें देखो, इधर हम लोग अद्भुत बातें देखें। देवी, सो क्या? वीरेंद्र, पहले तुम अपना हाल कह लो, यहाँ का सुनो फिर। देवी, बहुत अच्छा, फिर सुनिए। रामशिला पहाड़ी के नीचे मैंने एक कागज अपने हाथ से लिखकर चिपका दिया, जिसमें मैंने ये लिखा था, हम खूब जानते हैं कि जो अग्निदत्त के विरुद्ध होता है उसका तुम लोग सिर काट लेते हो, जिसका घर चाहते हो लूट लेते हो। मैं डंके की चोट से कहता हूं कि अग्निदत्त का दुश्मन मुझसे बढ़कर कोई और ना होगा, और गया जी में मुझसे बढ़कर मालदार भी कोई नहीं है।
इस पर मज़ा ये है कि मैं अकेला हूँ। अब देखना चाहिए तुम लोग क्या कर लेते हो। आनंद अच्छा तब क्या हुआ? देवी, उन दुष्टों का पता लगाने के उपाय तो मैंने और भी कई किए, मगर काम इसी से चला। उस राह से आने जाने वाले सभी उस कागज़ को पढ़ते थे और चले जाते थे। मैं उस पहाड़ी के कुछ ऊपर जाकर पत्थर की चट्टान की आड़ में छिपा हुआ हरदम उसकी तरफ़ देखा करता था। एक दफे तो दो आदमी एक साथ वहाँ आए और उससे पढ़ मूछों पर दाव देते शहर की तरफ़ चले गए। शाम को वे दोनों लौटे और फिर उस कागज़ को पढ़ सिर हिलाते बराबर की पहाड़ी की ओर चले गए। मैंने सोचा कि इनका पीछा ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि कागज़ के पढ़ने का असर सबसे ज़्यादा इन्हीं दोनों पर हुआ। आखिर मैंने उनका पीछा किया और जो सोचा था वही ठीक निकला। वे लोग पंद्रह बीस आदमी हैं और हट्टे कट्टे और मुसंडे हैं। उसी झुंड में मैंने एक औरत को भी देखा। आह, ऐसी खूबसूरत औरत तो मैंने आज तक नहीं देखी। पहले मैंने सोचा कि वह इन लोगों में से किसी की लड़की होगी, क्योंकि उसकी अवस्था बहुत कम थी। मगर नहीं, उनके हाव भाव और उसकी हुकूमत भरी बातचीत से मालूम हुआ कि वह उन सभी की मालिक है। पर सच तो ये है कि मेरा जी इस बात पर भी नहीं जमता। उसकी चाल ढाल, उसकी पोशाक, उसके जड़ाऊ कीमती गहनों पर, जिसमें सिर्फ़ खुशरंग मानिक ही जड़े हुए थे, ध्यान देने से दिल की कुछ विचित्र हालत हो जाती है। मानिक के जड़ाऊ जेवरों का नाम सुनते ही कुंवर आनंद सिंह चौंक पड़े। इंद्रजीत सिंह और तारा सिंह का भी चेहरा बदल गया और उस औरत का विशेष हाल जानने के लिए घबराने लगे, क्योंकि उस रात को इन चारों ने इस कमरे में या यूँ कहिए कोठरी में जिस औरत की झलक देखी थी, वह भी मानिक के जड़ाऊ जेवरों से ही अपने को सजाए हुए थी। आखिर आनंद सिंह से रहा ना गया। देवी सिंह को बात कहते कहते रोक कर पूछा, आनंद, उस औरत का नक्शिक जरा अच्छी तरह कह सही चाहिए। देवी, सो क्या? वीरेंद्र, तुम लोगों को ताज्जुब किस बात का है? तुम लोगों के चेहरे पर हैरानी क्यों छा गई है? भैरव बोले, जी वह औरत भी जिसे हम लोगों ने देखा था, ऐसे ही गहने पहने हुई थी, जैसा चाचा जी कह रहे हैं। वीरेंद्र, हैं? भैरव, जी हाँ। देवी, तुम लोगों ने कैसी औरत देखी थी? वीरेंद्र, सो पीछे सुनना, पहले जो ये पूछते हैं उसका जवाब दे लो। देवी, नक्शिक सुन के क्या कीजिएगा? सबसे ज़्यादा पक्का निशान तो ये है कि उसके ललाट में दो ढाई अंगुल का एक आड़ा दाग है। मालूम होता है शायद उसने कभी तलवार की चोट खाई है। आनंद, बस बस बस। इंदर, बेशक वही औरत है। तारा, कोई शक नहीं कि वही है। भैरव, अवश्य वही है। वीरेंद्र, मगर आश्चर्य है, कहाँ उन दुष्टों का संग और कहाँ हम लोगों के साथ आपस का बर्ताव। भैरव, हम लोग तो उसे दुश्मन नहीं समझते। देवी, अब हम न बोलेंगे जब तक यहाँ का खुलासा हाल नहीं सुनेंगे। ना मालूम आप लोग क्या कह रहे हैं।
वीरेंद्र, खैर यही सही, अपने लड़के से पूछिए कि यहाँ क्या हुआ। तारा, जी हाँ सुनिए, मैं अर्ज़ करता हूँ। तारा सिंह ने यहाँ का बिल्कुल हाल अच्छी तरह कहा। फूल तो फेंक दिए गए थे, मगर गुलदस्ते अभी तक मौजूद थे। वे भी दिखाए। देवी सिंह हैरान थे कि ये क्या मामला है। देर तक सोचने के बाद बोले, मुझे तो विश्वास नहीं होता कि यहाँ वही औरत आई होगी जिसे मैंने वहाँ देखा है। वीरेंद्र, ये शक भी मिटा ही डालना चाहिए। देवी, उन लोगों का जमाव वहाँ रोज ही होता है जहाँ मैं देख आया हूँ। आज तारा या भैरव को अपने साथ ले चलूँगा, ये खुद ही देख लें कि वही औरत है या दूसरी। वीरेंद्र, ठीक है, आज ऐसा ही करना। हाँ अब तुम अपना हाल कहो और आगे कहो। देवी हाँ मुझे ये भी मालूम हुआ कि उन दुष्टों ने हमेशा के लिए अपना डेरा उसी पहाड़ी में कायम किया है और बातचीत से ये भी जान गया कि लूट और चोरी का माल भी वे लोग उसी ठिकाने कहीं रखते हैं। मैंने अभी बहुत खुश उन लोगों की नहीं की है। जो कुछ मालूम हुआ था आपसे कहने के लिए चला आया। अब उन लोगों को गिरफ़्तार करना कुछ मुश्किल नहीं है। हुक्म हो तो थोड़े से आदमी अपने साथ ले जाऊँ और आज ही उन लोगों को उस औरत के सहित गिरफ़्तार कर कर ले आऊँ। वीरेंद्र, आज तो तुम भैरव या तारा को अपने साथ ले जाओ, फिर कल उन लोगों की गिरफ्तारी की फ़िक्र की जाएगी। आखिर भैरव सिंह को अपने साथ लेकर देवी सिंह बराबर के पहाड़ पर गए, जो गया जी से तीन चार कोस की दूरी पर होगा। घूम घुमौआ और पेचीली पगडंडियों को तो करते हुए पहर रात जाते जाते ये दोनों उस खो के पास पहुँचे, जिसमें बदमाश डाकू लोग रहते थे। उस खो के पास ही एक और छोटी सी गुफा थी, जिसमें मुश्किल से दो आदमी बैठ सकते थे। इस गुफा में एक बारीक दरार ऐसी पड़ी हुई थी, जिससे ये दोनों अय्यार उस लंबी चौड़ी गुफा का हाल बखूबी देख सकते थे, जिसमें वे डाकू लोग रहते थे। इस समय वे सब के सब वहाँ मौजूद भी थे, बल्कि वह औरत भी सरदारी के तौर पर छोटी सी गद्दी लगाए वहाँ मौजूद थी। ये दोनों अय्यार उस दरार से उन लोगों की बातचीत तो नहीं सुन सकते थे, मगर सूरज शक्ल भाव और इशारे अच्छी तरह देख सकते थे। इन लोगों ने इस समय वहाँ पंद्रह डाकुओं को बैठे हुए पाया और उस औरत को देखकर भैरव सिंह ने पहचान लिया कि वह वही औरत है जो कुंवर इंद्रजीत सिंह के कमरे में आई थी। आज वह ऐसी पोशाक या जेवरों को पहरे हुए ना थी तो भी सूरज शक्ल में किसी तरह का फ़र्क नहीं था। इन दोनों अय्यारों के पहुँचने के बाद दो घंटे तक वे डाकू आपस में कुछ बातचीत करते रहे। इस बीच में कई डाकुओं ने दो तीन दफे हाथ जोड़कर उस औरत से कुछ कहा, जिसके जवाब में उसने सिर हिला दिया, जिससे मालूम हुआ कि मंजूर नहीं किया है। इतने ही में एक दूसरी हसीन, कमसीन और फुर्तीली औरत लपकती हुई वहाँ आ मौजूद हुई। उसके हाँफने और दम फूलने से मालूम होता था कि वह बहुत दूर से दौड़ती हुई आ रही है।
उस नई आई औरत ने ना मालूम उस सरदार औरत के कान में झुककर क्या कहा, जिसके सुनते ही उसकी हालत बदल गई। बड़ी बड़ी आँखें सुर्ख हो गई, खूबसूरत चेहरा तमतमा उठा और तुरंत उस नई औरत को साथ ले उस खो के बाहर चली गई। वे डाकू उन दोनों औरतों का मुँह देखते ही रह गए, मगर कुछ कहने की हिम्मत नहीं पड़ी। जब दो घंटे तक दोनों औरतों में से कोई ना लौटी तो डाकू लोग भी उठ खड़े हुए और खो के बाहर निकल गए। उन लोगों के इशारे और आकृति से मालूम होता था कि वे दोनों औरतों के एकाएक इस तरह चले जाने से ताजुब कर रहे हैं। यह हालत देखकर देवी सिंह भी वहाँ से चल पड़े और सुबह होते होते राजमहल में आ पहुँचे। कुंवर इंद्रजीत सिंह तो किशोरी पर जी जान से आशिक हो चुके थे। इस बीमारी की हालत में भी उसकी याद इन्हें सता रही थी और ये जानने के लिए बेचैन हो रहे थे कि उस पर क्या बीती, वह किस अवस्था में कहाँ है और अब उसकी सूरत कब किस तरह देखनी नसीब होगी। जब तक वह अच्छी तरह दुरुस्त नहीं हो जाते, ना तो खुद कहीं जाने के लिए हुक्म ले सकते थे और ना ही किसी बहाने से अपने प्रेमी साथी अय्यार भैरव सिंह को कहीं भेज सकते थे। इस बीमारी की हालत में समय पाकर उन्होंने भैरव सिंह से सब हाल मालूम कर लिया था। ये सुनकर ये किशोरी को दीवान अग्निदत्त उठा ले गया, बहुत ही परेशान थे। मगर ये खबर उन्हें कुछ कुछ ढांढस देती थी कि चपला, चंपा और पंडित बद्रीनाथ उसके छुड़ाने की फ़िक्र में लगे हुए हैं। और राजा वीरेंद्र सिंह को भी ये धुन जी सी लगी है कि जिस तरह बने शिवदत्त की लड़की किशोरी की शादी अपने लड़के के साथ करके शिवदत्त को नीचा दिखावें और शर्मिंदा करें। कुंवर आनंद सिंह ने भी अब इश्क के मैदान में पैर रखा, मगर इनकी हालत अजब गोमगो में पड़ी हुई है। जब उस औरत का ध्यान आता, जी बेचैन हो जाता, मगर जब देवी सिंह की बात को याद करते कि वह डाकुओं के एक गिरोह की सरदार है तो कलेजे में अजीब तरह का दर्द पैदा होता था और थोड़ी देर के लिए चित्त का भाव बदल जाता था। लेकिन साथ ही इसके सोचने लगते थे कि नहीं, अगर वह हम लोगों की दुश्मन होती तो मेरी तरफ़ देखकर प्रेम भाव से कभी ना हंसती। और फूलों के गुलदस्ते और गजरे सजाने के लिए जब उस कमरे में आई थी तो हम लोगों को नींद में गाफिल पाकर ज़रूर मार डालती। पर फिर हम लोगों की दुश्मन अगर नहीं है तो उन डाकुओं का साथ कैसा? ऐसे ऐसे सोच विचार ने उनकी अवस्था खराब कर रखी थी। कुंवर इंद्रजीत सिंह, भैरव सिंह और तारा सिंह को उनके जी का पता कुछ कुछ लग चुका था, मगर जब तक उसकी इज़्ज़त आबरू और जात पात की खबर के साथ साथ ये भी मालूम ना हो जाए कि वह दोस्त है या दुश्मन, तब तक कुछ कहना, सुनना या समझाना मुनासिब नहीं समझते थे।
राजा वीरेंद्र सिंह को अब ये चिंता हुई कि जिस तरह वह औरत इस घर में आ पहुँची, कहीं डाकू लोग भी आकर लड़कों को दुख ना दें और फसाद ना मचाएँ। उन्होंने पहरे वगैरह का अच्छी तरह इंतज़ाम किया और ये सोच के कि कुंवर इंद्रजीत सिंह अभी तंदुरुस्त नहीं हुए हैं, कमज़ोरी बनी हुई है और किसी तरह लड़भिड़ भी नहीं सकते, इनको अकेले छोड़ना मुनासिब नहीं। अपने सोने का इंतज़ाम भी उसी कमरे में किया और साथ ही एक नया तथा विचित्र तमाशा देखा। हम ऊपर सुना आए हैं कि इस कमरे में, हम ऊपर सुना आए हैं कि इस कमरे के दोनों तरफ़ दो कोठरियाँ हैं। एक में संध्या पूजा का सामान है और दूसरी वही विचित्र कोठरी है जिसमें, दूसरी वही विचित्र कोठरी है जिसमें से वह औरत पैदा हुई थी। संध्या पूजा वाली कोठरी में बाहर से ताला बंद कर दिया गया और दूसरी कोठरी का कुलाबा वगैरह दुरुस्त करके बिना बाहर ताला लगाए उसी तरह छोड़ दिया गया, जैसे पहले था। बल्कि राजा वीरेंद्र सिंह ने उसी दरवाजे पर अपना पलंग बिछवाया और सारी रात जागते रह गए। आधी रात बीत गई, मगर कुछ देखने में ना आया। तब वीरेंद्र सिंह अपने बिस्तरे पर से उठे और कमरे में इधर उधर घूमने लगे। घंटे भर बाद उस कोठरी में से कुछ खटके की आवाज़ आई। वीरेंद्र सिंह ने फ़ौरन तलवार उठा ली और तारा सिंह को उठाने के लिए चले, मगर खटके की आवाज़ पर तारा सिंह पहले ही से सचेत हो गए थे। अब हाथ में खंजर ले वीरेंद्र सिंह के साथ टहलने लगे। आधी घड़ी के बाद जंजीर खटकने की आवाज़ इस तरह पर हुई जिसे साफ़ मालूम हो गया कि किसी ने इस कोठरी का दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया है। थोड़ी ही देर के बाद पैर की धमामकी की आवाज़ भीतर से आने लगी, मानो चार पाँच आदमी भीतर उछल कूद रहे हैं। वीरेंद्र सिंह कोठरी के दरवाजे के पास गए और हाथ का धक्का देकर किवाड़ खोलना चाहा, मगर भीतर से बंद रहने के कारण दरवाज़ा नहीं खुला। लाचार उसी जगह खड़े हो भीतर की आहट पर गौर करने लगे। अब पैरों की धमाधमी की आवाज़ बढ़ने लगी और धीरे धीरे इतनी ज़्यादा हुई कि कुंवर इंद्रजीत सिंह और आनंद सिंह भी उठे और कोठरी के पास जाकर खड़े हो गए। फिर दरवाज़ा खोलने की कोशिश की गई, पर नहीं खुला। भीतर जल्द जल्द पैर उठाने और पटकने की आवाज़ से सबों को निश्चय हो गया कि अंदर लड़ाई हो रही है। थोड़ी ही देर बाद तलवारों की झंझनाहट भी सुनाई देने लगी। अब भीतर लड़ाई होने से किसी तरह का शक न रहा। आनंद सिंह ने चाहा कि दरवाजे का कुलाबा तोड़ा जाए, मगर वीरेंद्र सिंह की मर्ज़ी पर ना पाकर सब चुपचाप खड़े आहट सुनते रहे। एकाएक धमधमाहट की आवाज़ बढ़ी और तब सन्नाटा हो गया। घड़ी भर तक ये लोग बाहर खड़े रहे, मगर कुछ मालूम नहीं हुआ और ना फिर किसी तरह की आहट या आवाज़ ही सुनाई दी।
रात सिर्फ़ दो घंटे, बल्कि इससे भी कम बाकी रह गई थी। पहरे वाले टहलकर अच्छी तरह से पहरा दे रहे हैं या नहीं, ये देखने के लिए तारा सिंह बाहर गए और सबों को अपने काम पर मुस्तैद पाकर लौट आए। इतने ही में कमरे का दरवाज़ा खुला और भैरव सिंह को साथ ली देवी सिंह आते दिखाई पड़े। ये दोनों अय्यार सलाम करने के बाद वीरेंद्र सिंह के पास बैठ गए, मगर ये देखकर कि यहाँ अभी तक ये लोग जाग रहे हैं, ताजुब करने लगे। देवी, आप लोग इस समय तक जाग रहे हैं। वीरेंद्र हाँ यहाँ कुछ ऐसा ही मामला हुआ जिससे निश्चिंत हो ना सके। देवी, सो क्या? वीरेंद्र, खैर तुम्हें ये भी मालूम हो जाएगा, पहले अपना हाल तो कहो। तुमने उस औरत को पहचाना? भैरव, जी हाँ बेशक वही औरत है जो यहाँ आई थी, बल्कि वहाँ एक और औरत दिखाई दी। वीरेंद्र, यहाँ से आकर तुमने क्या किया और क्या क्या देखा सो खुलासा कह जाओ। भैरव सिंह ने जो कुछ देखा था कहने के बाद यहाँ का हाल पूछा। वीरेंद्र सिंह ने भी यहाँ की कुल कैफियत कह सुनाई और बोले, हम यही राह देख रहे थे कि सवेरा हो जाए और तुम लोग भी आ जाओ, तो इस कोठरी को खोलें और देखें कि क्या है, कहीं से किसी के आने जाने का पता लगता है या नहीं। कोठरी खोली गई। एक हाथ में रोशनी, दूसरे में नंगी तलवार लेकर पहले देवी सिंह कोठरी के अंदर घुसे और तुरंत ही बोल उठे, वाह वाह, यहाँ तो खून खराबा मच चुका है। अब राजा वीरेंद्र सिंह, दोनों कुमार और उनके दोनों अय्यार भी कोठरी के अंदर गए और ताजुब भरी निगाहों से चारों तरफ़ देखने लगे। इस कोठरी में जो फर्श बिछा हुआ था वह इस तरह से सिमट गया था जैसे कई आदमियों के बेअख्तियार उछल कूद करने लड़ने से इकट्ठा हो गया हो। ऊपर से वह खून से तर भी हो रहा था। चारों तरफ़ दीवारों पर भी खून के छींटे और लड़ते समय हाथ बहक कर बैठ जाने वाली तलवारों के निशान दिखाई दे रहे थे। बीच में एक लाश पड़ी हुई थी, मगर बेसिर की। कुछ समझ में नहीं आता था कि ये लाश किसकी है। कपड़ों में सिर्फ़ एक लंगोटा उसकी कमर में था, तमाम बदन नंगा, जिसमें अंदाज से ज़्यादा तेल लगा हुआ था। दाहिने हाथ में तलवार थी, मगर वह हाथ भी कटा हुआ सिर्फ़ जरा सा चमड़ा लगा हुआ था। वह भी इतना कम कि अगर कोई खींचे तो अलग हो जाए। सबसे ज़्यादा परेशान और बेचैन करने वाली एक चीज़ और दिखाई दी। दाहिने हाथ की कटी हुई एक कलाई जिसमें फौलादी कटार अभी तक मौजूद थी, दिखाई पड़ी। आनंद सिंह ने फ़ौरन उस हाथ को उठा लिया और सबों की निगाह भी गौर के साथ उस पर पड़ने लगी। ये कलाई किसी नाजुक, हसीन और कमसीन औरत की थी। हाथ में हीरे का जड़ाऊ कड़ा और ज़मीन पर मानिक की दो तीन बारीक जड़ाऊ चूड़ियाँ भी मौजूद थी। शायद कलाई कटकर गिरते समय ये चूड़ियाँ हाथ से अलग हो ज़मीन पर फैल गई हों।
इस कलाई के देखने से सबों को रंज हुआ और झट उस औरत की तरफ़ ख्याल दौड़ गया जिसे इस कोठरी में से निकलते सबों ने देखा था। चाहे उस औरत के सबब से ये कैसे ही हैरान क्यों ना हो, मगर उसकी सूरत ने सबों को अपने ऊपर मेहरबान बना लिया था। खास करके कुंवर आनंद सिंह के दिल में तो वह उनके जान और माल की मालिक ही होकर बैठ गई थी। इसलिए सबसे ज़्यादा दुख छोटे कुंवर साहब को ही हुआ। ये सोचकर कि बेशक ये उसी औरत की कलाई है, कुंवर आनंद सिंह की आँखों में जल भर आया और कलेजे में एक किस्म का दर्द पैदा हुआ। मगर इस समय कुछ कहने या अपने दिल का हाल ज़ाहिर करने का मौका ना समझकर उन्होंने बड़ी कोशिश से अपने को संभाला और चुपचाप सबों का मुँह देखने लगे। श्रोतागण, अब इस औरत के बारे में बहुत कुछ लिखना है, इसलिए जब तक ये मालूम ना हो जाए कि ये औरत कौन है, तब तक अपने और आपके सुबीते के लिए हम इसका नाम किन्नरी रख देते हैं। राजा वीरेंद्र सिंह और इनके अय्यारों ने इन सब अद्भुत बातों को जो इधर कई दिनों में हो चुकी थी छिपाने के लिए बहुत कोशिश की, मगर हो ना सका। कई तरह पर रंग बदलकर ये बात तमाम शहर में फैल गई। कोई कहता था, महाराज के मकान में देव और परियों ने डेरा डाला है। कोई कहता था, गया जी के भूत प्रेत इन्हें सता रहे हैं। और कोई कहता था, दीवान अग्निदत्त के तरफदार बदमाश और डाकुओं ने यह मसाद मचाया है। इत्यादि बहुत तरह की बातें शहर वाले आपस में कहने लगे, मगर उस समय बातों का ढंग ही बिल्कुल बदल गया। जब राजा वृद्ध सिंह के हुक्म से देवी सिंह ने उस सिर कटी लाश को जो कोठी में से निकली थी उठवाकर सदर चौक में रखवा दिया और उसके पास एक मुनादी वाले को यह कहकर पुकारने के लिए बैठा दिया कि अग्निदत्त के तरफदार डाकू लोग जो शहर के कई रईसों और अमीरों को सताया करते थे, अय्यारों के हाथ गिरफ़्तार होकर मारे जाने लगे हैं। आज एक डाकू मारा गया है जिसकी लाश ये रही। सूर्य भगवान के अस्त होने में अभी घंटे भर की देर है, फिर भी मौसम के मुताबिक बाग में टहलने वाले हमारे कुंवर इंद्रजीत सिंह और आनंद सिंह को ठंडी हवा सिहरनवानदार मालूम हो रही है। रंग बिरंगे खूबसूरत फूल खिले हुए हैं, जिनको देखने में हर एक की तबीयत उमंग पर आ सकती है, मगर इन दोनों के दिल की कली किसी तरह भी खिलने में नहीं आती। बाग में जितनी चीज़ें दिल खुश करने वाली हैं, वे सभी इस समय इन दोनों को बुरी मालूम होती हैं। बहुत देर से ये दोनों भाई बाग में टहल रहे हैं, मगर ऐसी नौबत ना आई कि एक दूसरे से बात करें या हंसें, क्योंकि दोनों के दिल चुटीले हो रहे हैं। दोनों ही अपनी अपनी धुन में डूबे हुए हैं। दोनों ही को अपने अपने माशूक की खोज है। दोनों ही सोच रहे हैं कि हाय क्या ही आनंद होता अगर इस समय वह मौजूद होता जिसे जी प्यार करता है, जिसके बिना दुनिया की संपत्ति तुच्छ मालूम होती है।
दिल बहलाने का बहुत कुछ उद्योग किया, मगर ना हो सका। लाचार दोनों भाई उस बारादरी में पहुँचे जो बाग के दक्षिण तरफ़ महल के साथ सटी हुई हैं और जहाँ इस समय राजा वीरेंद्र सिंह अपने मुसाहिबों के साथ जी बहलाने की बातें कर रहे थे। देवी सिंह भी उनके पास बैठे हुए थे, जो कभी न कभी लड़कपन की बातें याद दिलाने के साथ ही गुप्त दिल्लगी भी करते जाते थे और जवाब भी पाते थे। दोनों लड़के भी वहाँ जा पहुँचे, मगर इनके बैठते ही मजलिस का रंग बदल गया और बातों ने पलटा खाकर दूसरा ही ढंग पकड़ा। जैसा कि अक्सर हँसी दिलगी करते हुए, अक्सर हँसी दिलगी करते हुए बड़ों के बीच में समझदार लड़कों के आ बैठने से हो जाता है। वीरेंद्र बोले, अब तो चुनार जाने को जी चाहता है, मगर देवी, यहाँ आपकी ज़रूरत भी अब क्या है? वीरेंद्र, ठीक है, यहाँ मेरी ज़रूरत नहीं, लेकिन यहाँ की अद्भुत बातें देखकर विचार होता है कि मेरे चले जाने से कोई बखेड़ा ना मचे और लड़कों को तकलीफ़ ना हो। इंद्रजीत जी, इसकी चिंता आप ना करें, हम लोग जब इतनी छोटी छोटी बातों से अपने को संभाल ना सकेंगे तो आगे क्या करेंगे? वीरेंद्र बोले तो क्या तुम्हारा इरादा भी यहाँ रहने का है? इंद्र सिंह, यदि आज्ञा हो तो। वीरेंद्र, क्यों देवी सिंह? देवी, क्या हर्ज है, रहने दीजिए। वीरेंद्र, और तुम? देवी, मैं आपके साथ चलूँगा, यहाँ भैरव और तारा रहेंगे, वे दोनों होशियार हैं, कुछ हर्ज नहीं है। भैरव, यहाँ की अद्भुत बातें हम लोगों का कुछ बिगाड़ नहीं सकती। तारा, सरकार की मर्ज़ी नहीं पाई, नहीं तो ऐसी ऐसी लीलाओं की तो मैं एक ही दिन में काया पलट कर देने की हिम्मत रखता हूँ। भैरव, अगर मर्ज़ी हो तो इन अद्भुत बातों का आज ही निपटारा कर दिया जाए। वीरेंद्र, नहीं, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं, हमें तुम लोगों के हौसले पर पूरा भरोसा है। खैर तो आज दिन भी अच्छा है। देवी, बहुत खूब, आप जरा तकलीफ़ करें। बहुत अच्छा, मैं जाता हूँ। कुंवर इंद्रजीत सिंह और आनंद सिंह यही चाहते थे कि किसी तरह वीरेंद्र सिंह चुनार जाएँ, क्योंकि उनके रहते ये दोनों अपने मतलब की कार्रवाई नहीं कर सकते थे। इस बात को वीरेंद्र सिंह भी समझते थे, मगर इसके सिवाय भी ना मालूम क्या सोचकर वे इस समय चुनार जा रहे हैं या गया जी की सरहद छोड़कर क्या मतलब निकालना चाहते हैं। राजा वीरेंद्र सिंह का विचार कोई जान नहीं सकता था। वे किसी से ये नहीं कह सकते कि हम दो घंटे के बाद क्या करेंगे। कोई ये नहीं कह सकता था कि महाराज आज यहाँ हैं तो मगर कल कहाँ रहेंगे, या महाराज फलाना काम क्यों करें और किस इरादे से कर रहे हैं। पहले दिल ही दिल में अपना इरादा मज़बूत कर लेते थे जिसे कोई बदल नहीं सकता था, मगर अपने बाप की इज़्ज़त बहुत करते थे और उनके मुकाबले में अपने दृढ़ विचार को भी हुक्म के मुताबिक बदल देने में बुरा नहीं समझते थे, बल्कि उसे कर्तव्य और धर्म मानते थे। दो घड़ी रात जाते जाते वीरेंद्र सिंह ने चुनार की तरफ़ कूच कर दिया और देवी सिंह को साथ लेते गए। अब कुंवर इंद्रजीत सिंह और आनंद सिंह खुद मुख्तार हो गए, मगर साथ ही इसके राजा हो गए तो क्या अपनी खुद खुद मुख्तारी के सामने आनंद सिंह अपने बड़े भाई के हुक्म की नाकदरी नहीं कर सकते? और यहाँ तो दोनों ही के इरादे दूसरे हैं, जिसमें एक दूसरे का बाधक नहीं हो सकता।
कुंवर इंद्रजीत सिंह बीमार थे, इसलिए दोनों भाई एक ही कमरे में रहा करते थे। मगर अब दोनों ने अपने अपने लिए अलग अलग दो कमरे मुकर्रर किए, जिस कमरे में वह विचित्र कोठरी थी और जिसका हाल ऊपर सुनाया गया है, आनंद सिंह ने अपने लिए रखा और उससे कुछ दूर पर इंद्रजीत सिंह का दूसरा कमरा था।